हाय फ्रेंड्स, आज की हमारी वीडियो में मैं आपको बता रही हूँ कि lemons को लॉन्ग टाइम तक हम कैसे स्टोर कर सकते हैं। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हम बाज़ार जाते हैं, हमें लेमन बहुत सस्ते में मिल जाते हैं या फिर लेमन सीज़न में होते हैं, बहुत सारे आ रहे होते हैं, लेकिन हम ज़्यादा नहीं खरीदते हैं क्योंकि ज़्यादा समय तक फ्रिज में रखने पर वो ख़राब हो जाते हैं। तो हम आपको एक तरीका बताते हैं जिससे कि आप सस्ते में काफ़ी लेमन एक साथ खरीद के उन्हें स्टोर कर सकते हैं ताकि पैसे की भी बचत है और आपके पास हर समय lemon juice अवेलेबल होगा। देखिए, हमने इस तरह से lemons का जूस बना लिया है। इस जूस को हम फ्रिज में काफ़ी दिन तक रख सकते हैं। हमें क्या करना है, lemons को दो पीसेस में काटना है और उन lemons को इस जूसर में ऐसे अच्छे से निचोड़ लेना है। जब हमारा जूस निकलता है, उस जूस को हम इस तरह से इसमें डाल के और फिल्टर कर देते हैं। अभी इसी तरह से हम जितने भी लेमन हैं दोस्तों, उन सभी का इसमें जूस निकाल के और इस तरह से इस कंटेनर में हम ये जूसर वाला झब्बा आता है दोस्तों, जूस वाला, इसमें थोड़े से बड़े छेद होते हैं, तो आप ध्यान रखिए दोस्तों, यही वाला झब्बा आपको यूज करना है। वो चाय छानने वाला आप यूज करेंगे तो उससे ये नहीं छन पाएगा अच्छे से, तो आप ये झब्बा यूज कीजिए। और जब इस भगोनी में हमारा सारा जूस इकट्ठा हो जाएगा तो हमें क्या करना है दोस्तों, एक कांच का कंटेनर लेना है, उसके अंदर ये हमें सॉल्ट मिलाना है। देखिए, इस कंटेनर के लिए हमें लगभग दो स्पून सॉल्ट मिलाना है। तो सॉल्ट हम एक बार में आपको डाल देना है डब इस कांच की बॉटल में और उसमें सारा जूस डाल दीजिए। उसे आप चाहें तो हिला सकते हैं दोस्तों, अगर ना भी हिलाएं तो भी कोई बात नहीं, वो धीरे धीरे सारा सॉल्ट उसके अंदर मिक्स हो जाएगा। इस तरह से आप बॉटल में पैक करके उस पर ढक्कन लगा दीजिए और उसे आप फ्रिज में रख दीजिए। ये जूस दोस्तों आप एक से दो महीने के बीच तक फ्रिज में रख सकते हैं। आपको बस ये ध्यान रखना है कि जब भी आप इस जूस को फ्रिज में से निकाल कर यूज़ करें, हमेशा एक फ्रेश स्पून का यूज़ करें। कभी भी कोई यूज़ की हुई स्पून को आप दोबारा इसमें ना डालें। हमेशा नई स्पून से इसका जूस निकालिए। उसके अलावा आपको ये ध्यान रखना है कि ये बॉटल हमेशा पैक करके फ्रिज में आप वापस रख दें। ज़्यादा देर तक इसको आपको फ्रिज से बाहर नहीं रखना है। इस तरह से आप बहुत ही इजी तरीके से जूस को स्टोर कर सकते हैं और पैसे की भी बचत कर सकते हैं। Thank you.